चौथे प्रकार में हम पढ़ेंगे यण संधि क्या होती है। यण संधि, जब इ, ई, उ, ऊ और री के बाद, इ, ई, उ, ऊ और री के बाद कोई असमान स्वर यानी भिन्न स्वर आ जाए तो ई का और ई का दोनों का य बनता है, उ, ऊ का य बन जाता है, व और री का अर बन जाता है। फिर से समझिए इसे, यण संधि क्या होती है। यदि इ, ई, उ, ऊ और री के बाद कोई भिन्न स्वर आ जाए तो इ, ई का य बन जाता है, उ, ऊ का य ही बनता है, व और री का अर बन जाता है। जैसे यदि जमा अपि, यदि जमा अपि में ई और अ दोनों भिन्न स्वर हैं, ई के बाद ई ना आकर या ई ना आकर भिन्न स्वर अ आया तो यहाँ ई और अ मिलाकर बनाएंगे य, तो यद्यपि। यदि जमा अपि, इसे देखिए आप, यदि जमा अपि में यदि में द में ई मिला हुआ है, ई जमा अ, ई के बाद भिन्न स्वर आ गया अ, तो इन्हें मिलाकर बनेगा य, तो यदि जमा अपि मिलाकर यद्यपि ये बन जाएगा यद्यपि। आगे देखते हैं ई जमा आ में क्या बनेगा, वि जमा आपक, वि जमा आपक में या बनेगा। यदि हमारे पास अ है तो य बनेगा, आ है तो या बनेगा। वि जमा आपक व्यापक। गति जमा अवरोध में ई जमा अ है तो य बनेगा गत्यवरोध। अभि जमा आगत में ई जमा आ है तो या बनेगा अभ्यागत। इसी प्रकार यदि हम देखते हैं ई जमा उ, ये दोनों मिलेंगे तो य में उ की मात्रा, य तो रहेगा पर जो आपके पास स्वर है उसकी मात्रा लगानी है आपने य को। जैसे ई जमा उ, ई जमा अ था तो य बनाया, ई जमा आ था तो या बनाया, ई जमा उ है तो यू बनेगा, ई जमा उ आएगा तो यू बन जाएगा। जैसे प्रति जमा उत्तर, यहाँ त में ई है और उत्तर में उ है तो ई जमा उ मिलाकर यू बनेगा, य को छोटे उ की मात्रा यू। प्रत्युत्तर, और बड़ा उ की मात्रा कब आएगी, जब हमारे पास ई में उ मिला होगा। वी जमा उ व्यू, य में बड़े उ की मात्रा यदि हमारे पास बाद में बड़ा उ मेल हो रहा है तो।
ऊपरी जमा उक्त, ऊपरी जमा उक्त में ई जमा उ तो य को छोटे उ की मात्रा लगेगी, उपर्युक्त। नि जमा ऊन, यहाँ बड़े उ की मात्रा लगेगी, य को बन जाएगा न्यून। इसी प्रकार यदि ई में ए मिल जाए तो य पर ए की मात्रा लग जाएगी, ये बन जाएगा। और ई में ऐ मिल जाए तो बड़ी ए की मात्रा लगाकर यही बन जाएगा। जैसे ई और ए का उदाहरण हम देखते हैं। प्रति जमा एक, प्रति जमा एक, यहाँ पर प्रति में छोटी ई की मात्रा है, ई मिला हुआ है और यहाँ ए मिला है, तो ई और ए मिलाकर ये बनाएंगे तो यहाँ प्रत्येक बन जाएगा, प्रत्येक। इसी प्रकार यदि हम ई में ऐ मिलाएं, जैसे नदी, नदी में हम ऐश्वर्य मिलाएं, बड़ी ए है, आई जिसे बोला जाता है, नदी जमा ऐश्वर्य, तो यहाँ ऐ की मात्रा लगेगी य पर, नदेश्वर्य। इसी प्रकार सखी जमा ऐश्वर्य होगा तो इन दोनों को मिलाकर य पर ऐ की मात्रा, सखैश्वर्य। इस प्रकार आपने देखा कि किस तरह से हम शब्दों का निर्माण करते हैं यण संधि से। अब हम इसका पांचवा प्रकार करते हैं, अयादि संधि। जब स्वर ए, ऐ, ओ और औ के आगे कोई भिन्न स्वर आ जाता है तो ए का ऐ, ऐ का आय, ओ का अव और औ का आव हो जाता है। जब ए, ऐ, ओ और औ के बाद भिन्न स्वर आ जाता है तो ए का ऐ, ऐ का आय, ओ का अव और औ का आव हो जाता है। प्रथम उदाहरण की सहायता से समझते हैं हम। ए और अ जब मिलेंगे तो बनाएंगे ऐ, जैसे शे जमा अन, शे में ए है और अन में अ है, ए और अ मिलाकर ऐ बनाएंगे शयन। ऐ और अ मिलाकर आय बनेगा, जैसे नई जमा अक, नायक। ऐसे ही गई जमा अक आय बनाएंगे गायक। औ में जब अ मिलेगा अव बनेगा, जैसे पो जमा अन, पवन।
इसी प्रकार जब हम ओ में अ का मिलान करेंगे, अव बनेगा जैसे पो जमा अन, पो में ओ और अन में अ, ओ और अ का जब मिलान होगा, अव बनना है तो यहाँ हो जाएगा पवन। ओ और अ, औ और अ का जब मिलान होगा तो बनेगा आव, जैसे पौ जमा अक, पौ जमा अक पावक, आव बनाना है पावक। पौ जमा अन पावन, क्योंकि औ और अ का जब मिलन होगा तो आव बनेगा पावन। बच्चों, इस प्रकार आपने पांच प्रकार की स्वर संधि के बारे में जाना। अब हम करते हैं अपने अगले विषय को, जिसका नाम है व्यंजन संधि। जिस प्रकार स्वरों में संधि होती है, उसी प्रकार व्यंजनों में भी संधि होती है। इसके विषय में हम अच्छे से जान लेते हैं किस प्रकार हम अपनी हिंदी भाषा में व्यंजन संधि का प्रयोग करते हैं। व्यंजन वर्ण के बाद किसी अन्य व्यंजन के समीप होने पर जो विकार या परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहा जाता है। यानी व्यंजन और व्यंजन के मिलान से जो नया परिवर्तन आएगा या जो विकार आएगा उसे व्यंजन संधि कहा जाता है। व्यंजन संधि के अनेक रूप होते हैं। यहाँ कुछ प्रचलित रूप दिखाए गए हैं, उन्हें हम पढ़ लेते हैं। तो का द हो जाता है कब? यदि पहले शब्द का अंतिम वर्ण हो और उसके आगे क्या हो, व्यंजन ही है, तो वो अपने वर्ग का तीसरा वर्ण बन जाता है। जैसे तो बन जाएगा द, त थ द ध न, तो वर्ग में पांच जो व्यंजन है त थ द ध न, तो तीसरा व्यंजन त का त वर्ग का है द, तो त का बन जाता है द। जैसे उत जमा घाटन, यानी त के बाद एक और व्यंजन आ गया घ, तो त बन जाएगा द, उद्घाटन। अपने ही वर्ग का तृतीय वर्ण बन जाता है यदि त आए तो। च का बन जाएगा ज, जैसे अच जमा अंत है तो वहां ज बनेगा, वो होगा अजंत। व्यंजन संधि में हम ये देख रहे हैं कि व्यंजन के बाद व्यंजन आ रहा है, लेकिन किस प्रकार से विशेष रूप हम प्रयोग करते हैं अपनी हिंदी भाषा में, उन्हें देख रहे हैं। जैसे कि हमने बात की तो यदि आता है व्यंजन संधि के अंतर्गत तो त का बन जाएगा द, च का बन जाएगा ज और ट का ड, जैसे षट जमा दर्शन षड दर्शन, और क का ग बन जाएगा जैसे दिक जमा अंबर दिगंबर।
अगला वर्ण नासिक्य होने पर पहले का अंतिम वर्ण भी अपने वर्ग का नासिक्य हो जाता है। क्या यह नियम है? अगला वर्ण यानी एक अगर व्यंजन है उससे अगला वर्ण यदि नासिक्य है तो पहले का अंतिम वर्ण भी अपने वर्ग का नासिक्य बन जाता है। जैसे षट जमा मुख, ट के बाद यहाँ पर म आ गया, ट के बाद म यानी म क्या है? नासिक्य। तो ट का जो टवर्ग का जो नासिक्य है वह है ट ठ ड ढ ण, तो ट के स्थान पर ण का प्रयोग होगा, वह बन जाएगा षण्मुख, ट की जगह ण। उत जमा मेष, उत जमा मेष में फिर से म नासिक्य है तो तवर्ग का नासिक्य त थ द ध न, तो यहाँ उन्मेष बनेगा। यहाँ सत जमा मार्ग, तो तवर्ग का नासिक्य त थ द ध न, फिर से न बनेगा, सत जमा मार्ग सन्मार्ग। अगले नियम की तरफ चलते हैं। यदि किसी शब्द में छोटी ई की मात्रा लगी है या ई है तो उसके बाद र के बाद फिर र आ जाए तो ई का दीर्घ रूप ई बन जाता है। यदि ई के बाद र, र के बाद फिर र आ जाए, ई के बाद र हलंत आधा र और फिर पूरा र आ जाए तो बड़ी ई में वह परिवर्तित हो जाता है। जैसे निर जमा रोग नीरोग, निर जमा रस नीरस, बड़ी ई बन जाती है। यदि हमारे पास छोटी ई के बाद र और फिर अगले शब्द में र आ जाए तो बड़ी ई का रूप वह ले लेती है। त के लिए कुछ विशेष नियम हम जान लेते हैं। त के लिए जब त के बाद च या छ हो तो त को परिवर्तित करके च बना दिया जाता है। त के बाद च या छ हो तो त को परिवर्तित करके च बना दिया जाता है। जैसे उत जमा चारण, त के बाद क्या आ गया? च, तो इसका च बनेगा उच्चारण। आधा त है तो आधा च बनेगा उच्चारण। शरत जमा चंद्र, त के बाद फिर च आ गया तो त का च में परिवर्तन होगा शरत चंद्र। इसी प्रकार सत जमा चरित्र सच्चरित्र, सत जमा चित सच्चित।
त के बाद जो या झ हो तो त को ज बना दिया जाता है। त के बाद ज या झ हो तो ज बनेगा, जैसे उत जमा ज्वल, तो के बाद जो आया उज्ज्वल। सत जमा जन, तो के बाद जो आया तो ज बनेगा सज्जन। तो के बाद ल हो तो त का ल ही हो जाता है, जैसे उत जमा लास, त के बाद ल आया तो ल ही बनेगा, आधा ल लगा देंगे क्योंकि आधा त है, उत त में हलंत है, आधा त है तो आधा ही ल बनेगा, उत जमा लास उल्लास। इसी प्रकार तत् जमा लीन तल्लीन, क्योंकि त के बाद ल आया तो आगे भी ल ही बनेगा। म के बाद म आ जाए तो म बन जाता है, अर्थात आधा म पूरा म, जैसे सम जमा मेलन सम्मेलन, आधा म और पूरा म आ गया। यहाँ सम जमा मोहन, यानी संधि हम किस किस की कर रहे हैं, म हलंत और पूरा म, जो पूर्ण रूप से म है जिसमें अ मिला, यहाँ क्या मिला है, अ नहीं ओ की मात्रा है तो ओ मिला है, यानी आधा म और पूरा म जब संधि होगी तो म, आधा म पूरा म लगाया, सम जमा मोहन सम्मोहन। जैसे द्वित्व व्यंजन हमारा बन गया यहाँ पर म। अब हम बात करते हैं विसर्ग संधि की। विसर्ग के बाद किसी स्वर या व्यंजन के आने पर विसर्ग में जो विकार या परिवर्तन होता है, विसर्ग संधि का मतलब ही है विसर्ग में विकार आना। तो विसर्ग के बाद यदि कोई स्वर या व्यंजन आ जाता है तो विसर्ग में जो विकार या परिवर्तन आता है वह कहलाती है विसर्ग संधि। जैसे निः जमा फल निष्फल, मनः जमा हर मनोहर। जब विसर्ग से पहले अ तथा बाद में अ या किसी भी वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण तथा य, र, ल, व, ह में से कोई भी वर्ण आ जाए तो विसर्ग ओ में बदल जाता है। जैसे अभी हमने ऊपर उदाहरण देखे, निः जमा फल निष्फल बना था, मनः जमा हर मनोहर बना था, तो ये नियम हम कुछ सीख लेते हैं कि किस तरह विसर्ग में क्या परिवर्तन लाना है। यहाँ हमने बात की, जो प्रथम हमारा नियम है उसमें क्या होता है, अ तथा विसर्ग से पहले अ और बाद में भी अ आ जाए, विसर्ग से पहले अ तथा बाद में भी अ आ जाए, और या फिर किसी भी वर्ण का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण या य, र, ल, व, ह में से कुछ आ जाए तो विसर्ग का ओ बन जाता है। जैसे मनः जमा बल मनोबल, जैसे यहाँ भी यही नियम हमने लगाया था, मनः जमा हर मनोहर, ओ बनाया था। इसी प्रकार मनः जमा रथ मनोरथ, वयः जमा वृद्ध, यहाँ पर विसर्ग के बाद, विसर्ग से पहले अ है और विसर्ग के बाद भी क्या आ गया, व्यंजन आ गया, य र ल में, य र ल व में से आ गया। लास्ट लाइन रिपीट कर रहे हैं।
लास्ट लाइन रिपीट वयः जमा वृद्ध, वयः में विसर्ग से पहले अ और वृद्ध विसर्ग के बाद व आ गया, जो कि य, र, ल, व, ह में से एक वर्ण है तो व आने के बाद यहाँ ओ बनाएँगे वयोवृद्ध। इसी प्रकार तपह जमा बल में फिर से ओ बनेगा विसर्ग का तपोबल। विसर्ग का र में परिवर्तन कब होता है, यह देख लेते हैं। जब विसर्ग से पहले अ, आ के अतिरिक्त कोई स्वर हो और बाद में किसी भी वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण या य, र, ल, व, ह में से कोई वर्ण हो तो विसर्ग को र में परिवर्तित कर देते हैं। कब होता है एक बार फिर से आप सुन सकते हैं। यदि विसर्ग से पहले अ, आ के अतिरिक्त कोई स्वर हो, अ, आ के अतिरिक्त कोई स्वर हो और बाद में य, र, ल, व, ह या किसी भी वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण हो तो हम र बना देते हैं विसर्ग को। उदाहरण के तौर पर हम देख सकते हैं दुह जमा बल, दुर्बल, क्योंकि यहाँ पर विसर्ग से पहले उ आया है, अ नहीं है, उ है। अ या फिर क्या नहीं होना चाहिए, देखिए फिर से, अ या आ नहीं होना चाहिए, अ या आ के अतिरिक्त कोई वर्ण होना चाहिए, स्वर होना चाहिए। तो यहाँ पर है विसर्ग से पहले उ, तो उ आने के बाद आगे हमारा व्यंजन आ गया ब, तो यहाँ बनेगा र, दुर्बल। नि जमा झर, फिर से र बनेगा निर्झर। इसी प्रकार आप देख सकते हैं निह जमा धन निर्धन, निह जमा बल निर्बल। प फ ब भ म, ब क्या हुआ इसमें यदि हम बात करें विसर्ग से पहले अ या आ ना होकर हमारा ई है और विसर्ग के बाद प फ ब तीसरा वर्ण आ गया हमारा पवर्ग का तीसरा वर्ण, तो इसीलिए यहाँ पर र बनेगा निर्बल। विसर्ग का श में परिवर्तन कब होता है? जब विसर्ग से पहले कोई स्वर हो और बाद में च, छ या श हो तो विसर्ग का श में परिवर्तन हो जाता है। विसर्ग से पहले कोई भी स्वर हो और बाद में च, छ या श हो तो श में परिवर्तन होता है। जैसे निह जमा चिंत, निश्चिंत, यहाँ निह यानी विसर्ग से पहले कोई भी स्वर हो, आपको ये नहीं देखना अ आ कौन सा है, कोई भी स्वर हो और बाद में च, छ या श में से हो तो यहाँ च आ गया चिंत में, इसीलिए नि जमा चिंत श बनाने पर निश्चिंत। इसी प्रकार यदि हमारे पास हरि जमा चंद्र आ जाए तो हरि जमा चंद्र में क्या हुआ? हरि जमा चंद्र, यहाँ विसर्ग से पहले ई आया है और विसर्ग के बाद च आ गया है, तो इनकी संधि करके हमें श बनाना है, तो हरीश चंद्र बन जाएगा हमारा, हरीश चंद्र। क्यों? क्योंकि ई के साथ च आ गया, हरीश चंद्र, श बनेगा। विसर्ग का स में परिवर्तन कब होगा? जब विसर्ग के बाद त या स हो तो स बन जाता है, त या स, जैसे निह जमा संदेह, निह जमा संदेह में निस्संदेह स बन गया। नमः जमा ते, विसर्ग के बाद त आ गया तो स बनेगा नमस्ते। नमः जमाते नमस्ते। दुह जमा साहस, विसर्ग के बाद स आ गया तो स हलंत यानी आधा स बनेगा दुस्साहस। नहीं जमा संतान, विसर्ग के बाद फिर से स आया है इसमें तो आधा स पहले लग जाएगा, विसर्ग को परिवर्तन होकर हमने क्या बना दिया, परिवर्तित करके स बना दिया, तो ये बन जाएगा निस्संतान। विसर्ग का श, श यानी षटकोण वाला श कब बनता है? पहले हमने श शलगम वाला बताया कब बनता है, जब च छ या श आ जाए विसर्ग के बाद। जब तो या स आ जाए तो स सपेरा वाला, और जब विसर्ग के पूर्व ई या उ हो और विसर्ग के बाद क ख ट ठ प में से कोई वर्ण हो तो ऐसी स्थिति में विसर्ग का हम श में परिवर्तन करते हैं, श षटकोण वाला। इस नियम को एक बार पुनः आप सुन लीजिए। जब विसर्ग के पूर्व ई या उ हो और विसर्ग के बाद क ख ट ठ प में से कुछ कोई भी वर्ण आ जाए तो आप उसको श में परिवर्तित करेंगे। जैसे निह जमा कलंक, यहाँ विसर्ग से पहले ई है और विसर्ग के बाद क है तो यहाँ श षटकोण वाला आधा श लगेगा, निष्कलंक। अगला उदाहरण है दुह जमा प्रकृति, तो यहाँ पर विसर्ग से पहले उ है और विसर्ग के बाद प्रकृति में प है तो यहाँ हमारा बन जाएगा दुष्प्रकृति। निह जमा काम निष्काम, निह जमा फल निष्फल, निह जमा फल निष्फल। आशा करती हूँ आप संधि का यह अध्याय भली प्रकार समझ गए हैं। अब आप अपनी उत्तर पुस्तिका में इन शब्दों को फिर से पुनरावृत्ति के लिए लिख लिख कर अभ्यास कीजिए। अब हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। धन्यवाद।